सार्वजनिक रूप से आप भी जनता के सामने आए और सार्वजनिक रूप से वो भी जनता के सामने आए और आप ये कहें कि हरीश रावत जी के कार्यकाल में हमने इतने लोगों को नौकरी दी। आपसे एक बात जानना चाह रहा हूं, आप सांप और नेवले को कैसे मिला देंगे?
कौन है सांप और नेवला?
हरीश रावत जी को लेकर इतना हिचकिचा रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है।
मैं पूछ रहा हूं कि आप इसी प्रश्न पर लेके क्यों घुमा रहे हैं?
नमस्कार। इस बार देवभूमि का दंगल बेहद दिलचस्प होने जा रहा है, लेकिन इस दंगल में कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन मारेगा बाजी, अब देखना यही दिलचस्प होगा। लेकिन इतना तय है कि इस बार की लड़ाई ऐतिहासिक होगी। अब एक तरफ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस लड़ाई को नाक की लड़ाई बना चुके हैं और दूसरी तरफ हरीश रावत के नेतृत्व में कांग्रेस खड़ी हुई दिखाई दे रही है। लेकिन कांग्रेस लड़ेगी कैसे? तमाम सवाल और सवालों के जवाब आज खुद कांग्रेस के कप्तान Uttarakhand के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल देंगे। हमारे साथ गणेश गोदियाल जी जुड़े हुए हैं। बहुत बहुत स्वागत है Ganesh Godiyal ji News World India में आपका।
धन्यवाद, धन्यवाद चावला साहब, धन्यवाद आपका।
आज चर्चा की शुरुआत करेंगे और सबसे पहला सवाल मेरा आपसे वही जो देश का सवाल है। कृषि कानूनों को लेकर प्रधानमंत्री ने अपने कदम पीछे खींचे, बधाई नहीं देंगे?
ये भारतीयता की जीत है, भारतीय किसानों की एकता की जीत है और कांग्रेस के उस अडिग कदम की जीत है जो राहुल गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस ने इन काले कानूनों के खिलाफ जो कदम जमाया था, ये उसकी जीत है।
कांग्रेस की कैसे जीत है?
कांग्रेस ने पहले दिन से इस बात को कहा कि यह जो कदम उठाया है, ये तीन कानून बनाकर, ये किसानों के हित में नहीं है।
Uttarakhand राज्य के कांग्रेस के अध्यक्ष हैं आप, तो बधाई नहीं देंगे आप प्रधानमंत्री को? उन्होंने कदम पीछे खींच लिए।
कदम पीछे खींचने के लिए बधाई क्या होती है?
हम्म।
वो जब कोई व्यक्ति आत्ममुग्धता में इतना ज्यादा लीन हो गया हो तो वो स्वयं अपने को बधाई दे रहे हैं कि हमने बहुत ऐतिहासिक काम कर दिया इस कानून को पीछे लेकर, इस कानून को समाप्त करने की घोषणा करके हमने बहुत बड़े काम कर दिए। हम बधाई उस दिन उनको देंगे जिस दिन इन कानूनों के बाद देश में किसानों का और इस देश का हजारों करोड़ रुपए का जो नुकसान हुआ, उस नुकसान की भरपाई हो सके। हम उस दिन उनको अच्छी बात के लिए कहेंगे जिस दिन 700 के 800 के करीब जो लोग इस दौरान इस कानून की खिलाफत करने में जो लोग जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी, उनको शहीद का दर्जा मिलेगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि कम से कम 5-5 करोड़ रुपए प्रत्येक मृतक के परिवार को सहायता के रूप में केंद्र की सरकार दे।
कई राज्यों में आपकी सरकार है, आप कर दीजिए ऐलान।
निश्चित रूप में जहां हमारी सरकार होगी उनको भी देना चाहिए, लेकिन निश्चित रूप में मैं हम जवाबदारी से नहीं, हम जवाबदारी से नहीं बच रहे हैं, लेकिन इसका, इसकी शुरुआत केंद्र ने करनी चाहिए।
नहीं, पंजाब में आपकी सरकार है, आप कर दीजिए ऐलान, नैतिक दबाव पहुंचेगा। Uttarakhand के परिप्रेक्ष्य में देखें तो लगभग 19 से 20 सीटें ऐसी हैं जहां पर जो किसान बहुल क्षेत्र या फिर किसान प्रभावित क्षेत्र माना जाता है। आपको लगता है कि अब असर पड़ेगा उसका?
जो आंदोलन कदम जो पीछे खींचे सरकार ने,
देखिए, वो वो असर तो अपनी जगह स्थिर है, इसलिए ये इसी प्रकार है कि कोई व्यक्ति एक अपराध करने की नीयत से कुछ करे और उसके बाद पकड़े जाने पर ये कह दे कि नहीं नहीं हम इसको वापस करते हैं, हम तो हम तो ये करने वाले नहीं थे, हम इसको नहीं कर रहे हैं।
क्यों? हम्म, हम्म।
ये इसी प्रकार की बात है। ये देश के प्रति अपराध था, ये किसानों के प्रति अपराध था, अपराध की श्रेणी में आता है। तो कैसे लोग चुनाव में
तो फिर आप पर भरोसा क्यों चले किसान? सत्ता में तो सबसे ज्यादा आपने राज किया, एमएसपी तो आपने भी नहीं दी किसानों को, वो किसान आप पर भरोसा क्यों करें?
नहीं क्यों? देखिए, आज तक जो कृषि मंडी समितियों में और जो खेती की उपज को बेचने के जो सरकारी जो इंतजामात हैं वो सब कांग्रेस की देन है।
हम्म,
हमने किसानों को बिचौलियों से बचने के लिए सर, सरकारी स्तर पर मंडी समितियां बनाई।
हम्म।
माल मंडी समितियों में आता है और मंडी समिति से माल फिर आगे उपभोक्ता तक, तक जाता है। तो वही व्यवस्था चली आ रही है। जो कुछ किया कांग्रेस ने तो किया, भारतीय जनता पार्टी निश्चित ऐसा नहीं, क्यों नहीं?
नहीं तो आप एमएसपी भी दे देते ना किसानों को, विवाद ही नहीं होता, प्रशासनिक आदेश ही निकालना था सिर्फ।
नहीं, ऐसा है कि एमएसपी का जो जहां तक समर्थन मूल्य हम तय कर देते हैं ना, अभी आप मैं बताऊं Uttarakhand में गन्ने का समर्थन मूल्य जो हरीश रावत जी की सरकार ने तय किया उससे एक रुपया आगे नहीं बढ़ा।
हम्म,
तो हम जब थे हमने किया ना, हमने उसको आगे बढ़ाया और आज पांच साल से छह साल से जहां का तहां है।
हम्म, हम्म।
तो हमने समय समय पर जो आवश्यकता आन पड़ी, जो आवश्यकता थी किसानों की जो आवश्यकता थी वो किया।
लेकिन मैं आपसे यह जानना चाहूंगा, जब हरीश रावत जी का कार्यकाल था, चलिए विजय बहुगुणा जी का कार्यकाल छोड़ दीजिए, हरीश रावत जी ने ऐसे कौन से दो फैसले किसानों के हित में लिए वो बता दीजिए।
मैं आपको बता तो रहा हूं कि गन्ने का समर्थन मूल्य हरीश रावत नहीं, ऐसे तमाम चीजें हुई।
सिर्फ गन्ने का समर्थन मूल्य
इस, इस मैं बता तो रहा हूं, गन्ना हमारी जो किसानी बेल्ट है उधम सिंह नगर और हरिद्वार, उसमें गन्ना मुख्य उपज है।
आप बताइए ना। हम्म, जी, हम्म,
अगर आपने गन्ने को एड्रेस किया तो इसका पूरा पूरा अर्थ यह होता है कि आपने किसान को एड्रेस किया।
ठीक,
आपने गन्ने के बारे में अगर आ, कोई बात कही कि जिससे कि किसानों को फायदा हो तो वो सीधा सीधा किसान का फायदा है।
हम्म,
तो अगर हमने गन्ने का समर्थन मूल्य उस समय बढ़ाया तो ये सीधा सीधा किसान का ही तो फायदा हुआ।
हम्म।
और उसके कुछ ही पांच चार पांच साल पहले उसके जो केंद्र से जो ऋण माफी की हम बात कर रहे हैं, वो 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 मैं हरीश रावत जी के मैंने बताया ना, हरीश रावत जी ने गन्ने का समर्थन मूल्य बढ़ाकर आम यहाँ के किसानों को फायदा दिया।
नहीं नहीं, मैं ऋण मैं मैं हरीश रावत जी के कार्यकाल के उस दौर के बात कर रहा हूं। आप चकबंदी कानून का जिक्र क्यों नहीं करते?
नहीं करते हैं हम पहाड़ों नहीं
कहां करते हैं? आपने, आप जब सत्ता में थे आपने क्यों नहीं चकबंदी कानून, आपने ही वकालत की थी
नहीं, मेरी बात सुनिए, स्वैच्छिक चकबंदी की बात हमने कही और हम ये उम्मीद करते हैं कि अगर लोगों को सही ढंग से समझाया जाए तो लोग स्वैच्छिक चकबंदी के लिए तैयार हो सकते हैं।
जी। हम्म।
दुर्भाग्य से हरीश रावत जी को जो समय यहां पर मिला वो समय उस काम को अंजाम तक पहुंचाने के लिए सफिशिएंट नहीं था, तो कार्य रूप नहीं दे पाए।
मैं आगे बढ़ूं उससे पहले बतौर प्रदेश अध्यक्ष क्या आप यहां से ऐलान कर सकते हैं कि हमारी सत्ता आएगी चाहे वो गन्ने का समर्थन मूल्य हो या फिर चकबंदी का मसला हो या फिर किसानों की वो तमाम समस्याएं हो, उसको हम हल करेंगे और एक घोषणा पत्र में उसको हम शामिल करेंगे और उसका औपचारिक ऐलान किया जाएगा।
हम हम कर ही रहे हैं। निश्चित रूप में यहाँ की जनता के आशीर्वाद से बनेगी। और उसके बाद मेरा ये मानना है कि हम अगर रोजगार की बात करते हैं तो उत्पादकता ही रोजगार की जननी है। तो हमें जहां जो हो सकता है, पहाड़ी क्षेत्रों में अगर कहीं फल पट्टियों का निर्माण हो सकता है, फल पट्टी बन सकती है, तो वहाँ फलों के बगीचे लगने चाहिए, फल पट्टियाँ बननी चाहिए। जहाँ खेती हो सकती है, समतल जमीन है, सिंचित सिंचाई लायक जमीन है, सिंचाई हो सकती है, तो कृषि के आधार पर उसको आगे बढ़ाने के लिए कार्य योजना बननी चाहिए। तो हम ये सब काम करेंगे। हमारा मकसद होगा कि हम पहाड़ी क्षेत्र हो चाहे मैदानी क्षेत्र हो, हम उत्पादकता को बढ़ाएं। उत्पादकता बढ़ने के साथ साथ हम उसके प्रोसेसिंग के क्षेत्र में जाकर, हाँ,
मैं रोजगार के विषय पर भी आऊंगा, लेकिन उससे पहले संगठन के विषय पर, क्योंकि आपने कहा कि हम लोग घोषणा पत्र बना रहे हैं, क्या ऐसा संभव हो सकता है और एक पहल गणेश गोदियाल के द्वारा हो जो कि कांग्रेस के अध्यक्ष हैं और इसका पूरे के पूरे देश के भीतर एक संदेश जाए, क्या ऐसा हो सकता है कि आप जो संकल्प पत्र, घोषणा पत्र या विजन डॉक्यूमेंट जो भी आप उसे अपना नाम दे रहे हैं, आप उसे बनाएं और एक एफिडेविट तैयार करके उसको कोर्ट में दाखिल करें और आप ये बोलें कि बतौर प्रदेश अध्यक्ष मैं आपसे वादा करता हूं कि मेरी सरकार बनेगी, कांग्रेस की सरकार बनेगी, तो हम इतने टाइम पीरियड में ये सभी जो संकल्प ले रहे हैं हम इसको पूरा करेंगे, वरना जनता हमारे ऊपर मुकदमा करे।
आपने अच्छा आइडिया दिया और मैं चुनाव आयोग से मांग करता हूं कि चुनाव आयोग इसमें सभी राजनीतिक दलों के लिए ये तय करें कि सभी लोग इस प्रकार के एफिडेविट जो जो अपने घोषणा पत्र वो बनाते हैं, उस तरह के एफिडेविट वो एक संवैधानिक संस्था के पास, चाहे वो चुनाव आयोग हो, चाहे वो आप जो कोर्ट की बात कर रहे हैं उसमें हो, इसमें कई चीजें देखनी पड़ेंगी। मैं यहाँ से घोषणा करूं और वो लीगल प्लेटफॉर्म पर फिट ना बैठे तो उसको भी जांचने की आवश्यकता है।
नहीं, जनता विश्वास करेगी आप पर, पूरे देश में नजीर बन जाएगी गणेश गोदियाल जी ने ऐसा कर लिया।
नहीं, वो ठीक है, अच्छी बात है, अच्छी बात है। मैं तो कह रहा हूं सभी करें इस चीज को, हम भी करेंगे, हम भी उसमें शामिल हैं। लेकिन चूंकि ये एक सिर्फ एक पार्टी का मसला नहीं है।
मैं इसका एक उदाहरण देता हूं आपको।
हाँ,
जिस वक्त प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका में किशोर उपाध्याय जी थे और हरीश रावत मुख्यमंत्री हुआ करते थे, तब उस वक्त वो आपका संकल्प पत्र, घोषणा पत्र, विजन डॉक्यूमेंट लेकर मुख्यमंत्री जी के पास जाते थे और उनको कहते थे कि ये हमारी घोषणा है, इनको पूरा करिए आप। जो उनकी भूमिका थी एक अध्यक्ष होने के नाते उन्होंने निर्वहन किया, क्योंकि आप भी उस भूमिका में आज हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं, कल को कोई भी मुख्यमंत्री बने, इस बात की क्या गारंटी कि संगठन के रूप में मुख्य आप हैं, फिर जिम्मेदारी आपकी बनती है।
देखिए, मैं मैं आपको इस बात का आपके चैनल के माध्यम से जनता को आश्वासन देना चाहता हूं कि हमारा जो भी विजन डॉक्यूमेंट या हमारा जो भी घोषणा पत्र तैयार होगा, उस घोषणा पत्र को लागू करने के लिए हमारी आने वाली सरकार उस घोषणा पत्र के अनुरूप कार्य करे, इसको सुनिश्चित करने के लिए संगठन मजबूती के साथ खड़ा है। मैं इस बात की गारंटी लेता हूं कि हम उस घोषणा पत्र को लागू कराएंगे।
आप संगठन के मुखिया हैं, तैयारी पूरी है, बारात पूरी तरह से तैयार है, लेकिन दूल्हा नहीं दिखाई दे रहा। दूल्हा कौन है?
आपका आपका अर्थ क्या है? दूल्हा कौन है? मतलब आ, हमने पहले ही कहा है, इससे पहले जब बारात निकली और सफल बारातें निकली, उस समय दूल्हे कौन बने?
हम्म, हम्म हम्म।
और अब आने वाले वक्त में आप इस चुनाव के दूल्हे की अगर बात कर रहे हैं तो हमारे पास एक से एक काबिल नेता है, जैसे हरीश रावत जी हैं, भाई प्रीतम सिंह जी हैं, किशोर जी हैं, सभी काबिल लोग हैं।
जैसे कि? जी। हम्म हम्म
और निश्चित रूप में हम सबका एक मकसद है पहले कि पहले हमारी बारात सज जाए और उसके बाद बारात सजने के बाद निश्चित रूप में हाईकमान और चुने हुए हमारे विधायक मुख्यमंत्री के चेहरे की बात जहां तक आती है, नहीं कोई कंफ्यूजन है ना।
हम्म। नहीं, आप बड़ी कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं। मतलब हरीश रावत हरीश रावत चेहरा नहीं है आपके,
हरीश रावत सबसे ज्यादा दिखने वाले चेहरे हैं, हरीश रावत सबसे ज्यादा विश्वसनीय चेहरे हैं, हरीश रावत आज हम सबको लीड कर रहे हैं, क्यों नहीं बनेंगे हरीश रावत?
तो मतलब हरीश रावत मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे?
ऐसा मैं ये तो नहीं कह रहा हूं, आप नेगेटिव मत लीजिए उसको।
हम्म। नहीं, मैं नेगेटिव नहीं ले रहा, आपने कश्मकश, क्योंकि जनता ये जानना चाह रही है ना आपका चेहरा कौन है, और आप कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं कि प्रीतम जी भी चेहरा है, किशोर उपाध्याय जी भी चेहरा है, आप भी तो चेहरा है।
मैं निश्चित ऐसा, ऐसा है मेरी नहीं, मैं मैं बिल्कुल नहीं हूं, मेरी बात सुनिए, मैं नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल नहीं हूं।
लेकिन फिर मैं एक बात जानना चाह रहा हूं, तो फिर हरीश हरीश रावत हरीश रावत को लेकर इतनी कंफ्यूजन क्यों?
नंबर एक बात, मैंने Uttarakhand की जनता के सामने संकल्प लिया है कि मेरा एक संकल्प है कि मैं Uttarakhand को बेरोजगारी से मुक्त देखना चाहता हूं और मैं उसके लिए काम करूंगा।
नहीं, वो तो आपका संकल्प है।
सुनिए आप, जहां तक मुख्यमंत्री बनने की बात है, मैं जानता हूं, मैंने नारायण दत्त तिवारी जी का मुख्यमंत्री तो काल देखा है, मैंने हरीश रावत जी का मुख्यमंत्री तो काल देखा है, ऐसे भी मुख्यमंत्री देखे कि जो सात बजे के बाद दरवाजा बंद कर देते थे, ऐसे भी मुख्यमंत्री देखे हैं।
हम्म जी।
लेकिन आप कंफ्यूजन की बात करते हैं तो किस चीज का कंफ्यूजन? हरीश रावत जी हो सकते हैं निश्चित रूप में, वो पहले रहे हैं मुख्यमंत्री, अच्छा कार्यकाल, बहुत अच्छा कार्यकाल इस प्रदेश को भारतीय जनता पार्टी के शासन में जो पटरी से उतर चुका था उसको वापस पटरी पे लाने का, ये अलग बात प्रदेश को हुआ,
नहीं, हरीश रावत को लेकर कंफ्यूजन क्यों है, मैं ये इतना बस जानना चाह रहा हूं।
कोई कंफ्यूजन नहीं है किसी को लेकर। मैं, हम संयुक्त रूप में अभी तक आपने देखा कि सभी लोग संयुक्त रूप में चुनाव लड़ रहे हैं और हमारा ये नीतिगत फैसला है, आगे समय आने पर इसमें बदलाव हो सकता है, लेकिन अब तक ये हमारा नीतिगत फैसला है।
हम्म। कैसा बदलाव?
कोई अन्य बात आ जाए, हम सब बैठ के ये ये निर्णय करें कि जैसे समय समय पर हमारे विपक्षी दल जो चुनाव का अभियान चला रहे हैं वो कोई नई बात ले आए और उसका मुकाबला करने के लिए हमें भी कुछ नई बात लाना पड़े।
हम्म। आप ना हरीश रावत जी को लेकर इतना हिचकिचा रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है,
और मैं पूछ रहा हूं कि आप इसी प्रश्न पर लेके क्यों घुमा रहे हैं? इसके अलावा भी तो कोई हो सकता है
क्योंकि जनता ये जान, Uttarakhand में जनता यही जानना चाह रही है कि चेहरा कौन है आपका।
क्या? तो तो जनता से मैं निवेदन करना चाहता हूं कि सौ दिन का समय है, पता चल जाएगा कि चेहरा ये है।
और जी, अब मैं आखिरी इसी से जुड़ा हुआ एक छोटा सा बिल्कुल सवाल पूछ रहा हूं। हरीश रावत जी ने एक स्टेटमेंट दिया और उन्होंने कहा कि मैं एक दलित चेहरे को मुख्यमंत्री बनता हुआ देखना चाह रहा हूं। वो किसके लिए संकेत था? क्या यशपाल आर्य जी के लिए या प्रदीप टमटा जी के लिए, किसके लिए था वो संकेत?
नहीं, किसी व्यक्ति विशेष के लिए संकेत रहा हो ऐसा मैं नहीं मानता, लेकिन मैं ये मानता हूं कि पंजाब में एक दलित मुख्यमंत्री बनाकर निश्चित रूप में जो सामने उनको दिखा, लोगों की भावनाएं जो उन्हें दिखी और लोगों की भावनाओं में जो उन्हें ये ये दिखा कि लोगों ने इसको बहुत अच्छा अप्रिसिएट किया, उसी के मद्देनज़र उन्होंने ये भी कहा और उनकी इच्छा रही होगी कि वो अपने रहते, राजनीतिक क्षेत्र में अपने रहते किसी दलित व्यक्ति को Uttarakhand का मुख्यमंत्री देखें।
हम्म। हम्म।
ये इसको सिर्फ इस रूप में देखा जाना चाहिए कि ये उनकी इच्छा है।
लोगों के लोगों के जहन में यह संदेश गया कि वो यशपाल आर्य जी के लिए कह रहे थे,
और अब लोगों के लोगों को संदेश गया होगा तो उसमें भी बुराई क्या है, अच्छी बात है।
मतलब सभी मुख्यमंत्री बना रहे हैं आप तो।
नहीं, मैं, फिर आपने कहा ये एक उनकी इच्छा है, ये कहां तय हुआ कि हम किसी को मुख्यमंत्री बना रहे हैं?
चलिए मैं आगे बढ़ता हूं। अब मैं आता हूं आपके सबसे महत्वपूर्ण विषय पर जिसको लेकर आप संकल्पित हैं।
जी
आपने रोजगार का जिक्र किया।
बिल्कुल।
गणेश गोदियाल जी, मुझे एक बात बताइए, रोजगार को लेकर और खास तौर पर रोजगार गारंटी का दावा हर कोई कर रहा है, चाहे वो बीजेपी हो, आम आदमी पार्टी हो, आप भी कर रहे हैं। विजन क्या है गणेश गोदियाल के पास, क्या विजन है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देखिए ऐसा है, मैं 2017 में चुनाव हारने के बाद मेरा अधिकांश समय इस बात के मनन करने में गया कि हम Uttarakhand को बेरोजगारी से कैसे मुक्त कर सकते हैं। और दुनिया की कोई भी इकोनॉमिक्स शायद मेरे इस सिद्धांत को झुटला पाए कि उत्पादकता ही रोजगार की जननी है। मैं तीन साल के मंथन के बाद इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं कि प्राथमिक तौर पर, प्राइमरी तौर पर किसी भी रोजगार के सृजन का जरिया उत्पादकता है। तो जब ये मिथ, जब ये ये, ये मंत्र जब हमें मिल गया है कि उत्पादकता ही रोजगार की जननी है, तो हमें उत्पादन पे ध्यान देना है। देंगे तो तभी तो पलायन रुकेगा।
मानते हैं ना रोजगार, रोजगार Uttarakhand का सबसे बड़ा विषय है, आप मानते हैं इस बात को?
बिल्कुल बिल्कुल मानता हूं, बिल्कुल
और कांग्रेस उसी एजेंडे पे काम कर रही है। हरीश रावत जी ने चुनौती दी और कहा कि आपने बत्तीस सौ लोगों को रोजगार दिया या तीन हजार लोगों को या जितने भी लोगों को रोजगार दिया, सरकार को उन्होंने चुनौती दी कि आप आंकड़े जारी करिए। आप भी उसमें शामिल थे, आपने कहा कि आंकड़े जारी करिए। मैं भी मानता हूं कि विभाग के अनुसार वो आंकड़े जारी होने चाहिए, नंबर, सूची, जिनका आपने नियुक्ति पत्र दिया उनका नाम जारी होना चाहिए। क्या ऐसा हो सकता है कि आप जो चुनौती दे रहे हैं और सीधे तौर पर बीजेपी वो चुनौती स्वीकार कर रही है, सार्वजनिक रूप से आप भी जनता के सामने आए और सार्वजनिक रूप से वो भी जनता के सामने आए और आप ये कहें कि हरीश रावत जी के कार्यकाल में हमने इतने लोगों को नौकरी दी और हम चुनौती देकर कह रहे हैं और ये नियुक्ति पत्र है, ये नंबर है और ये उनके नाम है, क्या गणेश गोदियाल तैयार है?
हम तैयार हैं, हम तैयार हैं, आप कभी भी उन्हें बुला दीजिए।
हम्म,
हरीश रावत जी के कार्यकाल में हमने कितनी नौकरियां दी, कितने नियुक्ति पत्र दिए, विभाग वार सूचना देने के लिए हम तैयार हैं।
कितनी दी विभागवार? आप बनाइए रोजगार को सबसे बड़ा मुद्दा।
और हम हमने बना रखा है हमारे मैनिफेस्टो,
आप, आपने कहा गणेश गोदियाल जी ने, गणेश गोदियाल जी लगातार ये कहते हैं कि मेरा सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी दूर करना है, तो गणेश गोदियाल जी यहां से क्यों नहीं शुरू करते? आप जारी करिए सार्वजनिक रूप से कि मेरे, मेरे मुख्यमंत्री ने इतने लोगों को नौकरी दी, कब करेंगे?
हम हम वो भी जारी करेंगे। और हम विपक्ष के, हमारे भाजपा के जो प्रतिनिधि हैं, भाजपा की जो सरकार है, उनको भी चुनौती देते हैं कि वो भी लाएं।
तो आप नैतिक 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 दबाव होगा, आप करिए ना।
हम तैयार हैं। मैं ये कह रहा हूं कि इसका, मेरी बात सुनिए, हमारे इस प्रश्न पर गंभीरता को इस रूप में, सहज रूप में देखा जा सकता है कि हमारे मैनिफेस्टो में नंबर एक पर ये बिंदु होगा। बेरोजगारी का जो प्रश्न है, बेरोजगारी का जो मुद्दा है, वो नंबर एक पे होगा।
नहीं, अगर हम गलत सवाल पूछ रहे हैं तो आप कहिए, आप क्यों नहीं जारी करते आंकड़े?
क्यों?
आप भी जारी करिए ना।
इस
आप अगर मौजूदा सरकार को चुनौती दे रहे हैं तो नैतिकता यह भी है कि हरीश रावत जी अपने कार्यकाल के क्यों नहीं करते?
आप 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 ये इंटरव्यू करने से पहले मुझे कहते दो दिन पहले तो मैं वो आंकड़े भी लेके आता, लेकिन आप आज अगर इंटरव्यू में ये करें कि आप भी आंकड़े हम हम जारी करेंगे, हम उसके लिए प्रतिबद्ध हैं, हम आंकड़े जारी करेंगे और वो भी आंकड़े जारी करें कि उन्होंने कितना दिया।
हम्म।
वो तो मनरेगा के रोजगार को बोल रहे हैं कि हमने इतना रोजगार दे दिया।
नहीं, आप ही बता दीजिए ना कि आपने कितना रोजगार दिया।
नहीं, हमारा, हमने तो कह दिया ना, हमने कह दिया कि इस सरकार ने साढ़े चार साल में बत्तीस सौ लोगों को रोजगार नहीं दिया।
आप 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 या तो
नौ, नौकरी, सरकारी नौकरियों की जो बात कर रहे हैं, बत्तीस सौ लोगों को नहीं दिया।
हम्म हम्म।
और हमने कितना दिया, हम, आप कह रहे हैं कि उसको सार्वजनिक करिए, हम उन आंकड़ों को लेके आके सार्वजनिक करेंगे, हम भी करेंगे और ये भी लाएं। बल्कि मैं तो आपसे ये निवेदन करना चाहता हूं कि एक दिन आप ही के चैनल पे आप उनको भी बुला दीजिए और मुझे भी बुला दीजिए, हम सामने सामने बैठ के तय कर लेंगे कि उन्होंने कितना दिया और हमने कितना दिया। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या।
चलिए, इस मंच के माध्यम से हम ये कोशिश करेंगे।
बिल्कुल
बिल्कुल मैं चाहूंगा, क्योंकि गणेश गोदियाल चाहते हैं बेरोजगारी दूर हो, रोजगार के एजेंडे पर काम हो और रोजगार ही मुद्दा बने Uttarakhand का,
रोजगार मुद्दा बने और वो अपने विजन को लाए सामने, मैं अपने विजन को सामने लाऊंगा कि हमारा क्या विजन है, वो लाए हम भी लाए।
और गणेश गोदियाल अपने विजन को लाए। चलिए, मैं मैं यहां से सीधे तौर पर कहता हूं कि News World India जो चुनौती गणेश गोदियाल जी ने हमें दी है, हम भी स्वीकार करते हैं, और गणेश गोदियाल जी को हमने एक चुनौती दी है, वो भी स्वीकार कर रहे हैं कि बेरोजगारी को लेकर वो एजेंडे पर काम करे और रोजगार हरीश रावत जी ने कितना दिया वो भी आंकड़े लेकर जनता के सामने जल्द आएंगे। अब मेरा अगला सवाल आपसे गणेश गोदियाल जी, संगठन के स्तर पर खूब मेहनत कर रहे हैं आप लोग, हवा में पतंग क्यों उड़ा रहे हैं? आप कह रहे हैं कि वो भी आ रहा है, वो भी आ रहा है, वो भी आ रहा है, कोई आया भी नहीं। यशपाल आर्य जी सिर्फ आए और कोई और नहीं आया।
देखिए, हश्र किया कि आप हवा में बोलते हैं कि कई लोग आने को तैयार हैं, ये हवा में नहीं है, हकीकत है कि अगर मैं संख्या में बताऊं तो दो दर्जन से अधिक लोग उनके यहां आने के लिए तैयार हैं, लेकिन यहां जगह भी तो होनी चाहिए।
हम्म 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 बताइए। 24 विधायक आप दावा कर रहे हैं?
दो दर्जन से अधिक लोग कांग्रेस में आने के लिए तैयार हैं, लेकिन यहां संख्या, यहां जगह भी तो होनी चाहिए।
नहीं, कुंजवाल जी कह रहे हैं 6 विधायक मेरे संपर्क में, आप कह रहे हैं 2 दर्जन, हरीश रावत जी कह रहे हैं कि जी हम्म
मैं बता, मैं मैं ये नहीं कह रहा हूं कि दो दर्जन मेरे संपर्क में है, लेकिन अगर हम खोल ही दें दरवाजे तो दो दर्जन हो जाएंगे ऐसे लोग कि जो बोल रहे हैं कि हमें कांग्रेस का टिकट चाहिए। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि दो दर्जन मेरे संपर्क में है, लेकिन अगर हम दरवाजे ही खोल दें तो ये पूरी बीजेपी में कांग्रेस हो जाएगी, लेकिन ऐसा हम नहीं कर सकते।
हम्म
उन साथियों की बात की जो यहां से गए हुए हैं, वो साथी भी उसमें शामिल हैं जो आना चाहते हैं निश्चित रूप में।
पुराने साथी आना चाहते हैं।
भाई एक साथी तो राहुल गांधी जी के दर्द तक आए,
हम्म।
तो ऐसे साथी शामिल हैं। लेकिन हम बहुत सी परिस्थितियां होती हैं, वो आए क्यों नहीं, आ, कुछ कारण होंगे जिनको मैं सार्वजनिक नहीं करना चाहता, लेकिन इच्छा है सबकी।
तो फिर आए क्यों नहीं वो? हम्म। तो आप उनको माफ कर देंगे?
ऐसा है कि माफ, मैं अकेला व्यक्ति नहीं हूं कि जो मैं माफ करूं, या या मैं इतना बड़ा भी नहीं हूं कि मैं जो इस शब्द का इस्तेमाल करूं कि मैं उन्हें माफ नहीं करूंगा, सजा दूंगा। मैं मैं कोई ऐसा पावर वाला व्यक्ति नहीं हूं।
लेकिन गद्दारी तो की उन्होंने पार्टी के साथ भी और हरीश रावत जी के साथ भी।
ये आपके ऐसा है कि हाँ, निश्चित रूप में जो उन्होंने किया, मैं ये मानता हूं कि वो नहीं करना चाहिए था। और निजी रूप में आज भी मैं उनसे जब मिलता हूं तो मैं कहता हूं कि आपने गलत किया।
मतलब हरक सिंह रावत, सुबोध, क्यों?
मैं नाम किसी का नहीं लेना चाहता। नहीं, क्यों नाम लेके निजी रूप में क्यों, जो आपने आप एक क्राइटेरिया बता तो दिया, पहचान बता तो दी कि भाई जो साथी यहां से गए हुए थे, आपने कहा उन्हीं का मैं जवाब दे रहा हूं, तो आप उसमें नाम किसी का भी लें।
लेकिन लेकिन
अभी आपने पूछा कि वो कौन से साथी थे कि जो आ, हमारे शामिल होने के जो स्थान था वहां से दरबार से वापस आए।
दरवाजे तक, हम्म।
नामों की औपचारिकता में क्या रखा है, आप सब जानते हैं कौन थे क्या थे, लेकिन थे, ये सत्य है कि वो थे।
हम्म। वो आना चाह रहे हैं, लेकिन चर्चा ये थी कि अनिल बलूनी जी ने उनको वापस दरवाजे से खींच लाया,
ये मैंने भी सुना, ये मैंने भी सुना कि अनिल बलूनी जी ने उन्हें तत्काल फोन किया कि शाम को आपको मंत्री पद की शपथ दे रहे हैं, और वो मंत्री पद के लालच में फिर आए और ठगे से ठगे रह गए।
वापस आ गए। हम्म।
ये मैंने भी सुना। अब इसमें कितनी सच्चाई है ये तो आपसे ही पता चल पाएगा, क्योंकि जब इतनी सूचना आपके पास है कि अनिल बलूनी जी ने उन्हें फोन किया, और तो मैंने एक कड़ी और आगे बढ़ के कह दी कि शाम को शपथ लेने वाले थे, लेकिन आज तक तो शपथ हुई नहीं।
लेकिन गणेश गोदियाल जी, आपसे एक बात जानना चाह रहा हूं, आप सांप और नेवले को कैसे मिला देंगे?
कौन है सांप और नेवला?
वो तो हरीश रावत जी ने बताया था कि कौन सांप और कौन नेवला, बात तो आपने भी करवाई थी फोन पे।
क्या नहीं, नहीं, हरीश रावत जी ने यह कहा था कि जब आपदा की स्थिति हो तो उस समय सांप और नेवले अगर एक ही स्थान पर भी आ जाएं तो उसमें कोई बुराई नहीं है।
हम्म।
और आपात स्थिति कुमाऊं में आपदा की थी,
अच्छा, मुझे लगा कि शायद राजनीतिक नजरिए से आपदा की स्थिति।
नहीं, आपदा आपदा की स्थिति थी।
हम्म।
वहाँ कुमाऊं क्षेत्र में, रामनगर क्षेत्र में आपदा आई थी और रामनगर के हम एक गांव में थे, तो उस गांव में बहुत ही विकट स्थिति थी।
हम्म।
और चूंकि वो वन अधिनियम के कारण वहां पर जो रेस्क्यू ऑपरेशन थे उनमें बाधा आ रही थी, और हरक सिंह जी वन मंत्री हैं, तो तब उन्होंने कहा कि आपदा की स्थिति में चाहे हम राजनीतिक रूप में सांप और नेवले हों, लेकिन आज चूंकि जनता के बीच आपदा आई है, इसलिए हम सांप नेवलों को भी एक साथ आकर इनके हित के लिए काम करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बात नहीं, मिलान देखिए, राजनीति में निजी दुश्मनी थोड़ी होती है।
अच्छा, मुझे लगा शायद आप मिलान करवाने वाले हैं,
अब नहीं, ऐसा नहीं था
लेकिन यहां तो थी। मुझे लग रहा है आप बोल रहे हैं आप घर लौट चले, आप शायद अपने पुराने साथियों को बोल रहे हैं।
जी। अगर मैं उनके लिए स्थान बना पाया तो मैं कोशिश करूंगा।
चलते चलते आम आदमी पार्टी कैसे लगती है आपको?
आम आदमी पार्टी मुझे कैसी लगती है इसका, मैं समझता हूं कि इसका जवाब देने के लिए मैं सही व्यक्ति नहीं हूं।
हम्म
ये तो दिल्ली के लोगों को पूछना चाहिए कि आम आदमी पार्टी कैसी लगती है आपको।
हम्म हम्म
मुझे ऐसा लगता है कि Uttarakhand में आम आदमी पार्टी शायद पहली बार इलेक्शन लड़ रही है, तो अगर परसेंटेज के रूप में कुछ अपनी उपस्थिति दर्ज करा पाए तो वहीं तक सीमित रहेगी।
हम्म
बाकी मुझे सीटों के रूप में आम आदमी पार्टी का कोई परफॉर्मेंस दिखता हुआ नजर नहीं आता।
आपको लॉस होगा?
किसको? हमें?
जी,
देखिए, ये भाजपा की कोशिश है जो आप कह रहे हैं, ये बीजेपी की कोशिश है कि आम आदमी पार्टी के माध्यम से कांग्रेस को नुकसान किया जाए।
मतलब बी टीम है, बी टीम है क्या बीजेपी की?
मैं ऐसा मानता हूं।
चलिए, आम आदमी पार्टी आपकी नजर में बीजेपी की बी टीम है। धामी जी कैसे नेता है?
जो कहते हैं वो करते नहीं है।
जो कहते हैं वो करते नहीं है।
बिल्कुल ऐसा है। धामी जी ने एक स्टेटमेंट दिया था और मुझे बहुत पसंद आया।
हम्म
उन्होंने कहा कि मैं बातें कम करूंगा, काम ज्यादा करूंगा।
हम्म
लेकिन उसके बाद हर दिन मैंने ये देखा कि वो बातें ज्यादा कर रहे हैं, काम कुछ नहीं कर रहे हैं।
हम्म
जो जो उन्होंने कहा आज तो कुछ नहीं हुआ। भ्रष्टाचार चरम पे है। मैं तो समझता हूं पहले तो मुख्यमंत्री जो हुए उनसे भी आगे रिकॉर्ड स्तर पर इनका इनके टाइम में भ्रष्टाचार है। आज खनन के क्षेत्र में पूरा खनन महकमा भ्रष्टाचार में डूबा हुआ है, पूरा खनन भ्रष्टाचार में डूबा हुआ है। ये बड़े दुर्भाग्य की बात है कि एक 600 करोड़ का बकायेदार है, मैं नाम इसलिए नहीं ले रहा हूं कि वो चीजें अभी परवान नहीं चढ़ी है, मतलब फाइनल तक नहीं पहुंची। जिस दिन फाइनल हो जाएंगे उस दिन भी मैं आपके सामने लाऊंगा।
हम्म
एक 600 करोड़ के बकायेदार है खनन के, उनको अप्रोच किया गया कि आप कुछ पैसा पार्टी फंड में जमा करिए, हमको दीजिए चुनाव लड़ने के लिए, थोड़ा बहुत सरकार में जमा कर दीजिए, हम रफा दफा कर देंगे।
हम्म
अगर इस तरह की Uttarakhand में कोशिशें हों तो मैं समझता हूं बकायदा, मैं समझता हूं कि अगर इस तरह की सरकार के द्वारा कोशिशें हों तो क्या क्या कहेंगे फिर।
600 करोड़ का बकायेदार। हम्म नहीं, आपके पास कुछ नहीं, आपके पास अगर कुछ प्रूफ है तो रखिए ना सामने,
ये मैं तो मैं तो मैंने कहा कि मैं नहीं चाहता कि मैं मैं क्या कह रहा हूं आपको, साक्ष्य ये है कि आप उठा के देख लीजिए।
साक्ष्य रखिए सामने।
मैंने सूचना अधिकार में निवेदन किया है, उम्मीद करता हूं मैंने किसी से सूचना अधिकार में मंगाया है, उम्मीद करता हूं कि वो जल्दी आ जाएगा। खनन के पट्टे आज तक देख लीजिए कि पिछले सौ दिनों में कितने खनन के पट्टे बांटे गए, नियमों को कानूनों को ताक पर रखकर बांटे गए। और मैंने जब मैं नहीं चाहता कि Uttarakhand कोई नया मधुकोड़ा बनकर, Uttarakhand में मधुकोड़ा बनकर इस प्रदेश को कलंकित करे, इसलिए मैंने समय से पहले ये बात कह दी।
नहीं तो आप धामी जी को मधुकोड़ा कह रहे हैं,
ऐसी कोशिशें हो रही हैं, मैं किसी व्यक्ति का नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन जो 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 सर्वशक्ति जो सर्वशक्ति संपन्न है उन्हीं के द्वारा तो होगा ये, बाकी और कौन कर लेगा?
नहीं तो मुख्यमंत्री तो वही है, आप 600 करोड़ का भी जिक्र कर रहे हैं।
नहीं है।
मैं इस बात को समझना चाह रहा हूं, आप धामी सरकार की तुलना मधु कोड़ा से कर रहे हैं।
बिल्कुल कर रहा हूं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं कह रहा हूं, मैं तुलना इस रूप में कर रहा हूं कि Uttarakhand में कोई दूसरा मधुकोड़ा पैदा नहीं होना चाहिए, ये प्रदेश कलंकित नहीं होना चाहिए। इसलिए मैं समय से पहले कह रहा हूं कि इस प्रकार के कामों से बचे सरकार।
हम्म। आप 600 करोड़ का जिक्र कर रहे हैं, आपने एक बयान में, आपका याद है मुझे, आपने कहा कि हमें भी ऑफर दिया गया था 25-25 करोड़ का जिस वक्त सरकार टूट रही थी, उस
किस चीज का? वो विधायकों को खरीद, ये तथाकथित रूप से जो जिस दिन उन्होंने ये सब नाटक किया, वो सुबह ग्यारह बजे मैं प्रेस में जाकर मैंने ये बात कही कि कल रात को मेरे घर में लोग पैसे लेके आए थे। मैंने कहा नहीं बात को,
25 करोड़।
पच्चीस करोड़ नहीं लाए थे, कितना लाए थे वो तो बैग में था, लेकिन उन्होंने ये कहा कि इतना तक भी हम कर सकते हैं, आ जाइए।
हम्म। कौन थे वो?
ऐसा मेरे पास अगर कुछ रिकॉर्डिंग होती और मेरे घर में ऐसा सिस्टम मैंने लगाया होता तो मैं फिर प्रूफ के साथ कहता। अब मैं अगर कहूं कि फला था तो उसको मैं प्रूफ नहीं कर पाऊंगा, तो किसी का नाम लेना उचित नहीं। लेकिन इतना तय है कि क्या इतना इत, इत,
तो आपके सारे साथी बिकाऊ थे, जो जो आपके साथी टूट के गए वो सारे बिकाऊ थे।
देखिए मैं उन पर क्यों आरोप लगाऊं, लेकिन यह तय है कि खरीदार मजबूत था।
चलिए, वक्त इजाजत नहीं दे रहा, लेकिन चलते चलते क्योंकि उस दौर का आपने जिक्र किया, आप सबके लिए द्वार खोल रहे हैं विजय बहुगुणा जी के लिए।
मैंने कहा ना कि नामों की औपचारिकता में मैं जाना ही नहीं चाहता। नामों का
अच्छे मुख्यमंत्री थे
इंडिविजुअल नहीं, मेरे नज़र में नहीं, मेरे नहीं, मेरे अपनी नज़र में मैं बिल्कुल उनके कार्यकाल को Uttarakhand के हित में बिल्कुल अच्छा कार्यकाल नहीं मानता।
विजय बहुगुणा।
राजनीतिक रूप में जिस मनसा से उनको मुख्यमंत्री बनाया गया, हर एक व्यक्ति अपने सर्वाइवल को देखता है। हमने भी अपना सर्वाइवल देखा और जब हमने देखा कि हमारा सर्वाइवल इनके साथ नहीं है तो हमने अपने क्षेत्र की मांगों को आगे बढ़ाकर अपना संघर्ष जारी रखा। आज भी जारी है।
आज भी हरीश रावत जी के साथ हैं।
मैं साथ पार्टी के हूं, मैं किसी व्यक्ति के साथ नहीं हूं।
चलिए, वैसे भी कांग्रेस को अब गणेश तो मिल ही गए।
जी धन्यवाद। ये ये मेरे माता पिता का शुक्रिया जिन्होंने मुझे ये नाम दिया।
Thank you so much Ganesh Godiyal ji, हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा, आपने बेबाक अंदाज में अपनी बातों को रखा।
जी
थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद, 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 बहुत बहुत धन्यवाद आप।
तो ये थे हमारे साथ गणेश गोदियाल, जिन्होंने अपनी बात बेबाकी से रखी। लेकिन सवाल यही कि देवभूमि के दंगल में क्या इस बार गणेश अपना चमत्कार दिखाएंगे? अगली बार होगी एक नई शख्सियत से मुलाकात। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand. सार्वजनिक रूप से आप भी जनता के सामने आए और सार्वजनिक रूप से वो भी जनता के सामने आए और आप ये कहें कि हरीश रावत जी के कार्यकाल में हमने इतने लोगों को नौकरी दी। आपसे एक बात जानना चाह रहा हूं, आप सांप और नेवले को कैसे मिला देंगे?
कौन है सांप और नेवला?
हरीश रावत जी को लेकर इतना हिचकिचा रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है।
मैं पूछ रहा हूं कि आप इसी प्रश्न पर लेके क्यों घुमा रहे हैं?